हौसलों की आंधियां इतनी तेज होनी चाहिए कि किस्मत का सिक्का पूरी तरह पलट जाए। आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, because कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो कि Direct Admission लेते हैं और प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेके फंस जाते हैं। तो कुछ आज प्राइवेट कॉलेजेस की सच्चाई आप लोगों के सामने मैं शेयर करने वाली हूँ। साथ ही साथ एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू जिन स्टूडेंट का एडमिशन नहीं होता उन्हें सही डिसीजन कैसे लेना है, सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। Hey everyone, this is sakshi Rajput और स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल BSP PHARMACY में। चलिए शुरू करते हैं। सो, आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। जो स्टूडेंट एडमिशन ले चुके हैं उनके लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, जो आने वाले टाइम में लेने वाले हैं एडमिशन या लेने का सोच रहे हैं उन लोगों के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, राइट। सो, सबसे पहले तो फार्मेसी प्राइवेट कॉलेजेस की सच्चाई आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। उसके बारे में कुछ टॉपिक्स, कुछ पॉइंट्स डिस्कस करेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इंटरेस्टिंग होगा वीडियो, एडमिशन ले चुके हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वीडियो को लास्ट तक देखना है, ठीक है। बहुत ही छोटा वीडियो होगा तो कोई दिक्कत वाली बात आपको नहीं होगी। तो देखिए यहाँ पे three type of admission process, admission process के तीन टाइप में। First of all direct admission, second one अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे है मेरिट बेस्ड एडमिशन, थर्ड अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपके लिए है एंट्रेंस एग्जाम बेस्ड एडमिशन, ठीक है जी। तीन तरीके से स्टूडेंट का एडमिशन होता है किसी भी कॉलेज में पर्टिकुलर। अगर सबसे पहले तो स्टूडेंट अगर जानकारी हो तो वो एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू ही एडमिशन लेता है, लेकिन अगर मैं बात करूं परसेंटेज की, सो एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट्स की परसेंटेज कितनी होती है, टेन परसेंट, ठीक है जी। Ten percent student entrance exam के थ्रू एडमिशन लेते हैं। नाइन्टी परसेंट जो स्टूडेंट है वो, अ, या तो Direct Admission लेते हैं या फिर वो मेरिट बेस्ड एडमिशन लेते हैं। लगभग लगभग वो स्टूडेंट जिन्हें पता ही नहीं होता कि एंट्रेंस एग्जाम जैसा भी कुछ है, किसी के पेरेंट्स ने एडमिशन करवा दिया, किसी के ब्रदर सिस्टर ने, किसी ने दोस्त को देख के एडमिशन ले लिया, तो नाइन्टी परसेंट जो स्टूडेंट है वो डायरेक्ट ही एडमिशन लेते हैं। क्लियर हुआ? चलिए ठीक है, ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई। चलो बहुत बढ़िया है। अब देखो अगर मैं बात करूं नेक्स्ट जो है यहाँ पे देखिए, अब उसके बाद एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू जो स्टूडेंट्स एडमिशन लेते हैं उन लोगों की अगर मैं बात करूं, सो सबसे पहले तो ज़रूरी नहीं है कि एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू जब आप एडमिशन ले रहे हो, अगर मैं बात करूं अभी सी यू ई टी की, कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम जो अभी हुआ था एंट्रेंस टेस्ट, उसमें क्या हुआ कि ज़रूरी नहीं है सिर्फ आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिले, नहीं, ऐसा भी हो सकता है कि आपको, अ, अगर आप एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू एडमिशन ले रहे हो तो उसमें पर्टिकुलर उस यूनिवर्सिटी के जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं जिन्हें उससे एफिलिएशन मिला हुआ है उसमें भी एडमिशन मिल सकता है, कोई इशू वाली बात नहीं है, ठीक है जी। लेकिन क्या होगा, देखिए यहाँ पे वही पॉइंट मैंने लिखा है, not necessary you get a government college, जरूरी नहीं है आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिले, लेकिन जो भी कॉलेज आपको मिलेगा college will get the best, जो भी मिलेगा चाहे वो प्राइवेट हो गवर्नमेंट हो, जो भी मिलेगा वो बेस्ट होगा।
उसके एफिलेशंस के लिए आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, एफिलेटेड ही होगा। अगर कोई एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू आपको कॉलेज मिला है तो उसका एफिलेशन वगैरह सब कुछ ओके होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एफिलेशन विल बी ओके। ठीक है जी, सारे पॉइंट्स मैंने आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे, अ, इसमें मेंशन किए, तो सारे पॉइंट्स को नोट कर लीजिएगा। ठीक है जी, आप हर किसी को ये वीडियो शेयर कर सकते हैं, जो स्टूडेंट अभी ट्वेल्थ में है उनके लिए भी बेस्ट है, आप लोगों के लिए भी बेस्ट है, बिकॉज प्राइवेट कॉलेजेस के बारे में मैं बहुत सारी चीजें आज डिस्कस करने वाली हूँ। अब बचते हैं जो बचे हुए स्टूडेंट जिनका एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू हो गया, ठीक है, उन्हें तो बेस्ट कॉलेज ही मिलेगा, चाहे वो प्राइवेट हो या फिर वो गवर्नमेंट हो। अब बचते हैं वो स्टूडेंट जो कि भाई जिन्होंने अभी एडमिशन जो है वो नहीं लिया है एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू या फिर नहीं हुआ है उनका एडमिशन। उन स्टूडेंट को जो कि Direct Admission लेंगे उन्हें सावधान होने की बहुत ज्यादा जरूरत है। आप लोगों को सावधान होने की जरूरत है, जस्ट बिकॉज क्यों, देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो क्या होता है जब आप Direct Admission लेते हैं तो आपको बहुत सारी चीजें ऐसी बताई जाती है। पहले आप क्या करते हो, आपने सर्च कर लिया भाई, गूगल पे सर्च करा ये पर्टिकुलर कॉलेज है, आप पहुंच जाते हो, आपको बहुत मीठी मीठी बातें बताई जाएंगी। ठीक है जी। दूसरा, प्राइवेट कॉलेज में आपने चलो एडमिशन ले भी लिया, आप देखने के लिए गए प्राइवेट कॉलेज, बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर होता है। सबसे पहले तो आप इंफ्रास्ट्रक्चर देख के ही मोहित हो जाते हो और आप सोचते हो अच्छे अच्छे सेल्फी पॉइंट मिल गए इसलिए यहीं पे एडमिशन लेना है। दूसरी चीज, आपको एक चीज से बहुत सावधान रहना है। जैसे मैं ही हूँ पर्टिकुलर, मैं अपना ही एग्जाम्पल देती हूँ, दूसरों को क्या बोलूँ। अगर मैं आपको बता रही हूँ कि भाई वो पर्टिकुलर कॉलेज बहुत अच्छा है, आपने वहाँ एडमिशन लेना है, तो मैं क्यों उस, मैं क्या वो मेरा कॉलेज है, मेरा कॉलेज नहीं है, फिर भी मैं उस कॉलेज की तारीफ कर रही हूँ, ठीक है, और उस कॉलेज की तारीफ कर रही हूँ और वो प्राइवेट कॉलेज है, तो सबसे ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट अगर मैं तारीफ कर रही हूँ तो उसमें मेरा कमीशन ही होगा, नहीं। कुछ चीज़ें ऐसी भी होती है जिनकी हम तारीफ करते तो वो जेन्युइन होता है कि हाँ सच में मुझे बहुत अच्छा लगा। जैसे किसी पर्टिकुलर हम रेस्टोरेंट में गए, अगर वहाँ की सर्विस अच्छी लगी, वहाँ का खाना अच्छा लगा, हम दूसरों को भी बोलेंगे वहाँ का खाना बहुत अच्छा है और दूसरी बार भी वहाँ जाएंगे। तो ये उसका मतलब नहीं है कि उसने हमें पैसे दिए हैं अपने प्रचार के लिए, नहीं, हमें अच्छा लगा इसलिए हम बता रहे हैं। लेकिन कॉलेजेस के केस में मोस्टली ये होता है कि एक एडमिशन पे कॉलेज वाले लगभग लगभग दस से बीस हजार रुपए का डिस्काउंट देते हैं पर्टिकुलर। तो किसी रिश्तेदार की, किसी रिलेटिव की, किसी दोस्त की बात को मानने से पहले एक बार खुद क्रॉस चेक कर लेना। मेरे कहने का मतलब है सबसे पहले आपको खुद चेक करने लेना है, चेक एवरीथिंग फर्स्ट। सबसे पहले आपको सारी चीजें खुद चेक करनी है। अगर वो बोल रहा है तो एक बार क्रॉस चेक कर लो, क्रॉस चेक करके अगर आपको लगता है सही है तो आप वहां पे बेफिक्र होकर एडमिशन ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है जी, सो क्लियर हुआ, क्योंकि ये कॉलेजेस जो होते हैं बहुत ज्यादा ज्यादा डिस्काउंट देते हैं, दस से बीस हजार रुपए एक एडमिशन पे। सो लोग बाग आपको चिकनी चोपड़ी बातें बताएंगे और वहां एडमिशन करवा देंगे, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं नहीं चाहती कि आ, आपका शॉर्ट टाइम किसी के आ, कोई भी बंदा हो, मैं उसे भी बोलना चाहूंगी, आपके शॉर्ट टाइम थोड़े से डिस्काउंट के लिए या फिर आपके थोड़ी सी बचत के लिए किसी का लॉन्ग टाइम, मतलब पूरी लाइफ ही खराब हो जाए, है ना, उसका लॉन्ग टाइम पूरा करियर ही चौपट हो जाए। ठीक है जी, अब देखिए यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेजेस जो होते हैं, अगर आप उनके उनके बारे में बात करें तो वो तो बेस्ट ही होते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एजुकेशन सिस्टम की अगर मैं बात करूँ, वैसे एफिलेशन वगैरह में कोई दिक्कत नहीं होती गवर्नमेंट को, लेकिन एजुकेशन सिस्टम इंडिया का अपने यहाँ का इतना खराब हो चुका है कि उसके बारे में तो मैं कुछ बोल ही नहीं सकती, बहुत शर्मनाक है, ठीक है। फिर भी लास्ट में थोड़ा बहुत डिस्कस कर लेंगे। अब देखो, सबसे पहले प्राइवेट कॉलेजेस के बारे में आपको सबसे सही कौन बताएगा? जो सीनियर्स आपके हैं उनसे बढ़िया कोई नहीं बताएगा। मतलब जो वहां पे पढ़ने वाले पहले बच्चे हैं उनसे बढ़िया कोई नहीं बताएगा कॉलेजेस के बारे में। अब उनसे कांटेक्ट कैसे हो? उनसे कांटेक्ट हो सकता है फेसबुक के थ्रू। फेसबुक आप जिस भी पर्टिकुलर कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो उसका फेसबुक पेज जाके देखो किसने लाइक किया हुआ है, किसने उसे शेयर किया हुआ है, वो पर्टिकुलर उस कॉलेज का ही स्टूडेंट मिलेगा 99%, ठीक है, ये चांसेस होते हैं। तो आप उससे कांटेक्ट करने की कोशिश करो, उसका कांटेक्ट नंबर मिले या फिर चैट के थ्रू कांटेक्ट करो, पूछो कि वो कॉलेज पर्टिकुलर कैसा है, ठीक है जी। उसके अलावा दूसरी चीज क्या हो सकती है, आप कॉलेज के बाहर जा रहे हो तो आप आ, सबसे पहले तो लंच टाइम में, ठीक है, लंच टाइम में आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हो सीनियर से, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है लंच टाइम में कर सकते हो, फेसबुक के थ्रू कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले आपको, अगर आप कॉलेज में जा रहे हो तो सीनियर से बात करने के बाद ठीक है हो गई सारी चीजें, फिर अपनी फीस के लिए क्लियर करना है, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज का फीस का कुछ भी क्लियर नहीं होता। मुझसे दस हजार लेंगे, आपसे बीस लेंगे, किसी से एक लाख लेंगे, किसी से अस्सी हजार लेंगे, किसी से डेढ़ लाख लेंगे, कुछ फिक्स नहीं होता। उनका तुक्का होता है, जहां जैसा बैठ गया वैसी ही फीस उनको मिल गई, कोई फिक्स नहीं होती उनकी फीस, बिल्कुल भी फिक्स नहीं होती। तो सबसे पहले आपने फीस का चारों तरफ से क्लियर करना है कि भाई फीस कितनी लग रही है, और कम से कम फीस में आपको अपना एडमिशन करवाना है, क्योंकि फैसिलिटी सबको सेम मिलती है, डेढ़ लाख वाले को भी, एक लाख वाले को भी, अस्सी हजार वाले को भी, ठीक है जी। सो उनका तुक्का होता है, जहां जो जैसा सेट हो गया वो वहीं के वहीं उसे फिट कर देते हैं। तो सबसे पहले आपको फीस का क्लियर कर लेना है, कोई एडिशनल फीस बाद में तो नहीं लगेगी। बोलने लगता है कि ये फीस लगेगी, फी ड्रेस की फीस लगेगी, ये फलाना ढिंगाना, बहुत सारी फीसेस आ जाती हैं प्राइवेट कॉलेजेस की। तो उनके बारे में भाई एडिशनल फीसेस के बारे में आपने पहले ही पता कर लेना है कि भाई कोई फीस लगेगी तो हमें बता दो। दूसरी चीज, जितने भी प्राइवेट कॉलेजेस हैं जो कि किसी भी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी से अगर एफिलेटेड आपको नहीं दिख रहा है तो उसके बारे में भाई पूरा सर्च करो, क्योंकि ये ट्रस्टेबल नहीं होते हैं। पहली बात तो पूरी तरीके से आप इन्हें ट्रस्ट नहीं कर सकते हो। और दलाल के थ्रू तो बिल्कुल ना जाना, अगर जा रहे हो डायरेक्ट जाओ, अगर कोई बंदा पहले से वहाँ का पढ़ रहा है तो बहुत अच्छी बात है। सारी चीज़ें सर्वे करके जाओ। तीन दिन अगर आपने सर्वे करने में लगा दिया किसी भी पर्टिकुलर कॉलेज में तो आप उसका निचोड़ निकाल लोगे पूरी तरीके से, ठीक है। और बात रही एजुकेशन सिस्टम की, तो एजुकेशन सिस्टम के बारे में मैं लास्ट में यही बोलना चाहूंगी कि ऐसा हो गया है, और फार्मेसी प्रोफेशन में हो या किसी भी प्रोफेशन में हो, मतलब बहुत ख़राब एजुकेशन सिस्टम सीरियसली। सो उसके लिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ेगी, लेकिन उसके लिए मैं यहाँ पे बोल भी नहीं सकती हूँ ज़्यादा कुछ। फिर भी आप लोग खुद जानते हो कॉलेजेस में अगर आप पढ़ने के लिए जा रहे हो तो मतलब वहाँ पे कॉलेजेस में क्या होता है भाई, कॉलेज में आप लोग गए पढ़ने के लिए तो वहाँ पे फर्स्ट टाइम में तो आप पे थोड़ा बहुत ध्यान दिया जाएगा, अदरवाइज आपको चार साल बिल्कुल फ्री छोड़ दिया जाएगा कि चार साल तक आप कैसे भी करो, अपने हिसाब से आपने करना है। नाइन्टी परसेंट कॉलेजेस में ऐसा ही है, लेकिन टेन परसेंट अभी भी कॉलेजेस ऐसे हैं जो कि सीरियसली और बहुत अच्छे से स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं, प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस करवाते हैं। लेकिन नब्बे परसेंट, भाई नब्बे परसेंट का परसेंटेज जो है वो थोड़ा हाई है, तो उसके बारे में ज़्यादा बात करेंगे। नब्बे परसेंट ऐसे कॉलेजेस हैं जहाँ पे स्टडी पे बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जाता। प्राइवेट कॉलेजेस में ज़्यादातर बस फीस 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 के नीचे बच्चा दबा रहता है, यहाँ तक कि मोटिवेट भी बच्चे को नहीं किया जाता है। बहुत ही आ, ऐसी चीज़ें हैं, मतलब अगर बच्चा फर्स्ट सेम में फेल हो गया तो इसका मतलब है कि मैं ये मानती हूँ, मेरा जो एक्सपीरियंस है वो यही है स्टूडेंट्स के साथ, क्योंकि एज अ टीचर भी एज अ स्टूडेंट भी जो मैंने चीज़ें देखी हैं कि अगर कोई बच्चा हिंदी मीडियम से आ रहा है ना क्लास में, सो उसे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन की ज़रूरत रहती है। फेज ऐसा होता है क्योंकि दिमाग सबके अंदर, बच्चों के अंदर एक सा है, ठीक है, कोई ऑर्डिनरी होता है, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होता है, बस इतना फर्क है। अदरवाइज ऐसी क्षमता सबके अंदर है, कोई हिंदी मीडियम से भी आ रहा है कि वो ईजिली पास कर लेगा और टॉप भी कर सकता है। मैं तो बोलती हूँ कि हिंदी मीडियम वाले बच्चों के अंदर तो और भी ज़्यादा गट्स होते हैं, क्योंकि हिंदी मीडियम वाला इंग्लिश कवर कर सकता है, इंग्लिश मीडियम वाला हिंदी कवर नहीं कर सकता, राइट। लेकिन उसे मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, लेकिन मोटिवेशन प्रोवाइड करने वाला I think so कोई भी नहीं है। कॉलेजेस में तो नहीं होता है। सीनियर्स जो हैं वो अपनी सीनियरिटी झाड़ने में रहते हैं। एक दो सीनियर अगर अच्छा खासा मिल जाए और वो जूनियर्स की अगर हेल्प करने लगे तो उसके क्लासमेट्स उसे जीने नहीं देते। मतलब कॉलेज लाइफ कुछ अलग होता है एटमोसफेयर, तो उस एटमोसफेयर से अपने आप को कैसे आपको बचाना है, उसके लिए आपको एक्स्ट्रा प्लेटफॉर्म्स ढूंढने होंगे, ठीक है जी। उसके लिए आपको बहुत सारे प्लेटफॉर्म, सबसे पहले आपको मोटिवेटेड रहना है। मैं तो मानती हूँ कि मोटिवेटेड रहना ज़रूरी है, हर पल आपको मोटिवेटेड रहना ज़रूरी है। अगर आप मोटिवेटेड हो, अगर आपके अंदर लग रहा है कि आपको कि हाँ आप कुछ अच्छा कर सकते हो, तो आप कर सकते हो, ठीक है। लास्ट तक जाते जाते ज़्यादा टाइम नहीं लगता, सीखने में टाइम लगेगा, लेकिन लास्ट तक जाते जाते आप लोग दो से तीन महीने में सब कुछ अच्छे से सीख जाओगे। उसके लिए आपको एक्स्ट्रा गाइडेंस की ज़रूरत है। BSP PHARMACY जैसे प्लेटफॉर्म आप लोगों के पास अवेलेबल है। BSP PHARMACY का ऐप जाके इंस्टॉल करो, प्ले स्टोर पे जाओ, BSP PHARMACY सर्च करो, ऐप मिलेगा आपको, ऐप को इंस्टॉल करो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो ऐप आपके लिए। लाइव कोर्सेज हमारे अवेलेबल हैं, ठीक है जी। वहाँ पे आपको फर्स्ट सेम से लेके एट सेम तक का स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाया जाता है। अभी तक लास्ट चार महीने से हमारे कोर्सेज चल रहे हैं, जो कि हम पर्टिकुलर अपनी एप्लीकेशन पे पिछले चार महीने से एक्टिव हुए हैं, चार से पाँच महीने से एक्टिव हुए हैं। सो इन चार महीनों में ऑल ओवर इंडिया में हमारी नोटबुक जो है 2000 प्लस नोटबुक फर्स्ट सेमेस्टर की सक्सेसफुली डिलीवर हो गई है। और मैं इस बात को बताते हुए बहुत ही गर्व महसूस कर रही हूँ कि BSP PHARMACY सक्सेसफुली 2000 बच्चों तक अपनी जो नोटबुक है वो पहुंचा पाया है। और डिजिटल कोर्सेज में बहुत सारे स्टूडेंट्स ज्वाइन है। जो स्टूडेंट ये वीडियो मेरा देखे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। बहुत सारे स्टूडेंट्स अपना वीडियो भी शेयर करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे, आप जाके देख सकते हो वो वीडियोस भी। So thank you so much students being the part of BSP PHARMACY, thank you so much. Okay, so आप लोग जाओ BSP PHARMACY के कोर्सेज विजिट करो, बहुत हेल्पफुल होंगे आप लोगों के लिए। ओके स्टूडेंट्स, मिलेंगे then next informative video के साथ। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो सब्सक्राइब करो।